अचानक से मैं जो है ये कोई चीज़ मुझे याद नहीं आ रहा है। यह जरूर है कि मुझे वो एक गाना था, मैंने जो है जब मैं फेंक दिया गया था नौकरी से, तो मैंने एक गाना जो है जो मैं फिर लौट के आऊँगा, ये ना भूल जाना तुम, मुझे तुम याद रखना और मुझको याद आना तुम। मैं फिर लौट के आऊँगा, ये ना भूल जाना तुम, मुझे तुम याद रखना और मुझको याद आना तुम।
दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं Poll Talk, मैं हूं संतोष पांडे। आपने बहुत सुना होगा और बहुत पढ़ा होगा जबरिया रिटायर्ड, कोई आईपीएस अधिकारी आपको सुनने में नहीं आया होगा, लेकिन अमिताभ ठाकुर जी जब लखनऊ में यह पोस्टर लगाते हैं तो बड़ा एक हलचल होती है पॉलिटिकल खेमे में भी और अधिकारियों खेमे में भी कि कोई अधिकारी जबरिया रिटायर कैसे किया सकता है। आपने देखा होगा बिहार चुनाव के दौरान एक डीजीपी थे जिन्होंने वीआरएस लिया चुनाव लड़ने के लिए, लेकिन टिकट नहीं मिला। आपने देखा होगा राजस्थान के डीजीपी, उन्होंने भी लिया, उन्हें बोर्ड का अध्यक्ष बनाया गया, चेयरमैन बनाया गया। तमाम ऐसे आईएएस आईपीएस हैं जो राजनीति में हैं, जो मंत्री हैं। छत्तीसगढ़ के अजीत जोगी को कौन नहीं जानता, जो मुख्यमंत्री भी रहे। लेकिन अगर आपको हम बताएं कि लखनऊ में हैं, लखनऊ में हमारे साथ जबरिया रिटायर्ड आईपीएस जुड़ चुके हैं अमिताभ ठाकुर जी। हम जानते हैं कि इनका कैरियर कहाँ से शुरू हुआ था। आईपीएस की नौकरी जैसे इन्होंने की, तमाम मुख्यमंत्रियों से इन्होंने मोर्चा संभाला, लोहा लिया। आप अपने अंदाज में जो भी चीज समझ सकते हैं, एक आईपीएस अधिकारी के लिए बहुत आसान काम नहीं होता है। अमिताभ जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप एक आईपीएस अधिकारी हैं, रहे हैं। आपने जिस तरीके से एक जोश भरा है अधिकारियों के अंदर, तमाम लोग कहते हैं क्या नौकरी में नौकरी करने के लिए तमाम जो हथकंडे अपनाए जाते हैं। पहले तो मैं जानना चाहूंगा कि आपकी जो एक शुरुआती यात्रा रही है अधिकारी के तौर पर, अधिकारी से पहले की, संक्षिप्त विवरण हम जानना चाहेंगे, क्योंकि हमारे दर्शकों को लगातार गलत कंटेंट कई जगह हमने पढ़ा कि आपको झारखंड दिखाया जाता है, कभी बिहार दिखाया जाता है और कभी दूसरे स्टेट में दिखाया जाता है, तो इसकी सच्चाई क्या है?
ये देखिए, मैं मूल रूप से मेरा जो गांव है वो बिहार में है। जब मैं पैदा हुआ उस समय वह अनडिवाइडेड बिहार था। मेरा गांव सीतामढ़ी जिले में है और हम लोग जो जनकपुर है, जो सीता मैया का स्थान है, उसके बहुत नज़दीक, बहुत ही नज़दीक मेरा गांव है, बिल्कुल नेपाल बॉर्डर पे। मेरे पिता इंजीनियर थे, वह बोकारो में चले आए। उस समय वह झारखंड नहीं बिहार ही था। वहाँ से मैं आईआईटी कानपुर गया, मैंने बीटेक की पढ़ाई की और उसके बाद मेरा इस आईपीएस में मेरा सिलेक्शन हो गया और यूपी कैडर मिल गया। इस तरह समझा जाए लगभग 1985 में मैं 85 में मैं IIT गया था, तब से आज लगभग मेरे ख्याल से 35 साल हो गए हैं। मैं लगभग यूपी का ही हूँ। तो इस तरह से यदि मुझसे कोई पूछता है तो वैसे तो मेरी आवाज़ पूरी बिहारी टाइप की है, वो एक अलग बात है, लेकिन मैं अपने आप को अब यूपी का मानता हूँ। यूपी वाले मुझे मानते हैं कि नहीं मानते हैं उनके ऊपर है, मैं पूरी तरह अपने आप को यूपी का मानता हूँ।
अमिताभ जी बता रहे हैं और आपको उन्होंने बताया कि कैसे तीन राज्यों का संपर्क अभी आप समझ सकते हैं, झारखंड, उत्तर प्रदेश और बिहार। अमिताभ जी के बारे में तमाम ऐसे आपने खबरें पढ़ी हैं, खूब मीडिया में खबरें रहती हैं। मेरा सवाल ये है कि जिस तरीके से आईपीएस और आईएएस में नए जो बच्चे आ रहे हैं, जो नए रिक्रूट आ रहे हैं, तमाम ऐसी खबरें आती हैं कि एक आईपीएस अधिकारी ने फोन पर ये क्या घूस, अभी एक अधिकारी यहीं के आईपीएस अधिकारी हैं जिनको भगोड़ा साबित किया गया, घोषित कर दिया गया है। जो बदलाव आ रहा है और उस बदलाव के बीच में अपने आप को आपने स्टैंड किया, चाहे मुलायम सिंह की सरकार रही हो, चाहे अखिलेश की रही हो, चाहे अभी भाजपा की सरकार है, क्या लग रहा है कि आसान होता है कि कुछ चैलेंज आता है इसमें?
देखिए, यदि मैं ईमानदारी की बात करूं, और मुझे ईमानदारी से बात भी करनी चाहिए, तो मैं अपने कैरियर को जो लगभग 29 साल का रहा, जैसे कट शॉर्ट होना चाहिए था 36 साल का, उन्होंने 29 साल में ही मुझे विदा कर दिया। तो जो 29 साल का कैरियर रहा उसके 13 साल, अगर मैं कहूँ 13-14 साल एक अलग तरह से बीता, बाद का हिस्सा अलग तरह से बीता। यानी शुरू में मैं जिसको एक अंग्रेजी शब्द है रन ऑफ the मिल, यानी जो रूटीन चल रहा है मैं भी उस रूटीन में ही लगभग था, यानी कि यस सर यस सर। मुझे विधायक भी बहुत बड़ा आदमी लगता था, अगर उसने थोड़ी आंखें तरेर ली तो लगता था कि जो है वो हमारा ट्रांसफर करा देगा, उसका एक भय जो एक अफसरों में होता है, और कि नहीं, नहीं सर देखता हूँ सर, यस सर और नो सर मैं करता रहता था। लेकिन कुछ ऐसी घटनाएं घटी मेरे जीवन में, जो सबसे महत्वपूर्ण घटना मुझे लगता है उस लिहाज से घटी, वह 2006 में हुआ, जब मैं एसपी फिरोजाबाद था। उस समय मुलायम सिंह जी के समधी थे, एक समधी वो विधायक थे, उनके साथ हमारा कुछ झगड़ा टाइप का हुआ। वो बहुत ही ज़्यादा गलत काम पसंद करते थे और मेरा था कि मैं गलत काम नहीं करूँगा। उन्होंने एक जगह इंसिडेंस हुआ, उन्होंने एक प्रकार से मुझ पर हमला करने का, आपराधिक हमला करने का प्रयास किया। मैंने मुलायम सिंह जी को आके फ़ोन से कहा कि सर ऐसे ऐसे घटना घटी है, मुझे इसमें एफआईआर कराना है। उन्होंने कहा देखो तुम लखनऊ आ जाओ, एफआईआर न कराओ। मैंने कहा सर एफआईआर तो करवाऊंगा। तो उन्होंने कहा विधायक का नाम न लो। मैंने एफआईआर कराया, विधायक को पहला नामजद मुलजिम बनाया। मेरे 2-4 दिन बाद मेरा ट्रांसफर हो गया। यह 2006 के मुझे लगता है कि सितंबर अक्टूबर की बात होगी।
वह दिन है 2006 का और आज का दिन है। इस 15 सालों में मैंने किसी को कानून के ऊपर नहीं समझा और मुझे लगता है कि उसके बाद धीरे धीरे किसी भी व्यक्ति ने यह नहीं कोशिश की कि वह मुझे कुछ समझाए, क्योंकि एक बार जब आदमी का यह हो जाता है कि ये मतलब बेसिर पैर का आदमी है, पगलाट है, मन मर्जी का है, तो उसके बाद नहीं परेशान करते हैं। लेकिन यह भी सही है कि पिछले लगभग 15 सालों से जिसको कहते हैं फील्ड की पोस्टिंग, कुछ लोग उसको कहते हैं मलाईदार पोस्टिंग, कुछ लोग कहते हैं भौकाल की तैनाती, उनमें से कोई भी तैनाती पोस्टिंग मुझे नहीं दी गई। मुझे लगता है कि मैं करीब 10-12 साल तक दो विभागों में, जिनमें एक विभाग तो कागज पर ही केवल एग्जिस्ट करता है, रूल्स मैनुअल उसमें रहा, और 5-6 साल एक सिविल डिफेंस है उसमें रहा, जिसमें भी जो माना जाता है कि लास्ट और सेकंड लास्ट। तो यह तो खामियाजा भुगतना ही पड़ता है। ऊपर से अब जब से मौजूदा प्रधानमंत्री जी ने एक नया शुरू कर दिया है जबरिया रिटायर का।
बस इसी बातें हैं। एक सवाल और करेंगे, यूपी बिहार या कहीं का भी जो आईपीएस होता है उसके मन में जनता की सेवा, तमाम जनता की सेवा करने के लिए कितने सालों तक एसपी रहे आप? अगर एसएसपी रहे, डीआईजी रहे, थोड़ा इसको भी बताते चलें किन किन जिलों में रहे, क्योंकि तमाम इस तरह की जानकारियां अभी उपलब्ध नहीं हो पा रही हैं।
देखिए, मैं शुरू में कई जिलों में एसपी रहा। मैंने अपनी सेवा गोरखपुर से शुरू की थी। वहीं जो योगी आदित्यनाथ जी हैं उनको मैंने पहली बार वहीं देखा था। इनके तमाम चीज़ों को मैंने देखा। मैंने देखा किस प्रकार से रेल एक्सीडेंट के समय ये वहाँ सांप्रदायिकता घोलना चाह रहे थे, कैसे पुलिस वाले।
कब की बात होगी ये?
यह बात है सन 95 की बात है। यह एक वहाँ पर राजघाट में रेल एक्सीडेंट हुआ था। मैंने पहली बार योगी आदित्यनाथ जी को वहीं देखा था। ये भी लड़के तो लड़के ही थे बिल्कुल, मैं भी युवा था, और यह वहाँ सांप्रदायिकता की बात कर रहे थे ट्रेन एक्सीडेंट के समय। और वहाँ पर वो कुछ एक निश्चित रूप से वहाँ पर एक अप्रिय स्थिति बन रही थी। एसपी सिटी ने इनको बहुत तेज से धक्का देके एक तरफ कर दिया था कि भाई ऐसा ना कीजिए वरना मैं आपको अंदर कर दिया जाएगा। मैंने पहली बार इनको वहाँ देखा। फिर धीरे धीरे उसके बाद मैं एसपी कई जिलों में रहा और धीरे धीरे कुछ ऐसा हुआ कि मैं ज़्यादा पूर्वांचल के जिलों में एसपी हुआ। बलिया, देवरिया, महाराजगंज, गोंडा, बस्ती, संत कबीर नगर और गोरखपुर, यानी इनके जो लगभग सारे। इसीलिए मैं योगी जी को बहुत नज़दीक से जानता हूँ, ये भी मुझे जानते हैं। और जो हम लोगों के बीच जो एक प्रकार का जो मतलब मतभेद रहा वह उस समय का ही है, क्योंकि मुझे कभी भी इनके घोर सांप्रदायिक जो आचरण व्यवहार था और उसका लॉ ऑर्डर पर सीधा प्रभाव था, वो मुझे बहुत ही ज़्यादा नापसंद था। उस बात को लेकर 36 का आंकड़ा लगातार रहा।
अच्छा, अमूमन आपको जो लोग आईपीएस का नाम सुनते हैं, हमने बहुत आईपीएस को देखे हैं, उनके घर गए हैं, उनके यहाँ आप आएंगे तो आपको एक बाहर कोई न कोई मिल जाएगा जो दरवाज़ा खोलेगा, अंदर ले आएगा। सर 10 मिनट बाद आएंगे, लेकिन हम जैसे ही आते हैं हमको वो उम्मीद थी कि कोई होगा, लेकिन यहाँ सर खुद आते हैं और दरवाज़ा। तो अब दूसरी चीज़, ये जो सरल जीवन है, ये जो सरल जीवन आप जी रहे हैं, ये सरकार के द्वारा दिया हुआ है कि आपकी मतलब आप जब आईपीएस बने होंगे तो आपको कभी उम्मीद लगी होगी कि इस तरीके का भी एक समय आएगा कि हमारे पास एक भी प्यून नहीं रह जाएगा।
देखिए, यह भी एक चीज़ है जिसे मैंने कहा कि मैं लगभग लगभग अपने जीवन को के दो उत्तरार्धों को दो हिस्से का मानता हूँ। तो पहले हिस्से में तो मेरे पास गनर भी होते थे, जिसको हम लोग यहाँ उत्तर प्रदेश में फॉलोअर कहते हैं, फॉलोअर भी रहते थे। फिर मुझे धीरे धीरे विचार आया कि एक्चुअली नियम यह है कि जो इनको हम फॉलोअर कहते हैं वह सरकार ने दिए हैं वास्तव में पुलिस कर्मियों के लिए, अफसरों के भी बहुत केवल ऑफिस के लिए, घरेलू काम के लिए, खाना बनाने के लिए नहीं दिए हुए। ये पूरी तरह जो भी अफसर इसको यूज करता है, समझिए पूरी तरह से भ्रष्टाचार कर रहा है। तब जब मुझे मैं समय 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 मैं नियमों और नीतियों का जो चारण बन गया, मैं उनका दास बनते गया नियमों का, तो मैं उसी हिसाब से अपनी सीमाएं भी मेरी जो है कम होती गई। फिर मैंने निर्णय किया, मेरी पत्नी ने निर्णय किया, और कर तो 10-12 साल हो गए या 15 साल हो गए होंगे कि हमने अपने घर में जो हमें चाहता, अब तो वो निकाल के फेंक दिया, लेकिन कुछ दिन पहले तो मैं नौकरी में था, तो आईजी लोग 3, 5, 7 न जाने कितने फॉलोवर यहाँ वहाँ से जुगाड़ करके रखे रहते हैं घर में मेम साहब के लिए। मैंने और मेरी पत्नी ने, हम लोग घर का अपना काम करते हैं, ज़्यादा काम तो मेरी पत्नी करती है, लेकिन करीब 10-12 साल से मैं फॉलोवर नहीं रखा।
ये लगभग 5 सालों से आप ऐसा बता रहे हैं। अच्छा, 10-12 साल से एक भी फॉलोअर नहीं रखा आपने।
गाड़ी जरूर मुझे मिलती थी सरकारी, और कुछ दिनों से गनर मिले हुए थे, लेकिन वो भी बाद में, अभी पिछले दिनों हमने जो है यहाँ जो अपर मुख्य सचिव हैं उनकी और एक गैंगस्टर की फोटो मैंने सार्वजनिक कर दी। तो जिस दिन मैंने सार्वजनिक की उसके अगले दिन मेरा गनर भी हटा लिया गया। तो जो है अब मेरे पास कोई सुरक्षा भी नहीं है और अब नौकरी से निकल गया हूँ, तो इसीलिए मुझे अधिकार भी नहीं कि मुझे सरकारी चीज़ मिले।
हाँ,
लेकिन नौकरी में रहते हुए मैंने बहुत बहुत लंबे समय तक सरकारी चीज़ों का इस्तेमाल, गैर वाजिब इस्तेमाल मैंने रोक दिया था।
एक सवाल और करेंगे अमिताभ सर से, क्योंकि अमिताभ सर आईपीएस अधिकारी रहे हैं, बहुत उन्होंने देखा है दुनिया को, सारी बातें चल रही हैं। सर, आप लेखक और कवि भी आपके हृदय में है, आप लिखते भी हैं, किताबें भी लिखे हुए हैं आप। कोई ऐसा इस दौरान जो आपके मन में कोई ऐसी कविता या कोई ऐसी बात गूंज रही हो कि चूंकि जब बहुत सारी चीज़ें अपने अनुकूल नहीं हो रही होती हैं और आपको आगे बढ़ना होता है, तो कोई ऐसी कविता या कोई बात याद आ रही हो, दो तीन लाइन जो आप सुना सकें हमारे दर्शकों को, क्योंकि इस रूप को लगभग बहुत कम लोगों ने देखा होगा आपका।
देखिए, मुझे अचानक से मैं जो है ये कोई चीज़ मुझे याद नहीं आ रहा है। यह जरूर है कि मुझे वो एक वो गाना था, मैंने जो है जब मैं फेंक दिया गया था नौकरी से, तो मैंने एक गाना जो है जो मैं फिर लौट के आऊँगा, ये ना भूल जाना तुम, मुझे तुम याद रखना और मुझको याद आना तुम। मैंने ये चार पंक्तियां अपने फेसबुक पर लिखा था, जिसका सीधा तात्पर्य मैंने उन लोगों के लिए कहा था, योगी जी के लिए और उनकी कंपनी के लिए, कि मतलब आपने मुझे निकाल दिया है ज़बरदस्ती, लेकिन मुझे विश्वास है कि मैं सेवा में लौट आऊँगा। यह भी एक अजीब बात है कि वो उस दिन वो मार्च का समय था। अब यही 4-6 महीने में मैं फिर जो दूसरे रास्ते में निकल गया तो नौकरी में लौट। अब मैं सोचता ये हूँ कि मेरी सबसे बड़ी समस्या तब होगी कि यदि मेरी नौकरी वापस आ जाएगी तो फिर मैं नौकरी में जाऊँ या जिस रास्ते निकल गया हूँ उस रास्ते जाऊँ। यह एक बहुत बड़ा द्वंद्व मेरे लिए हो जाएगा।
एक सवाल और करते हैं सर से, बताया इन्होंने लौट के आऊंगा। समाजवादी पार्टी लौटने की फिराक में है, लगातार प्रयास कर रही है। योगी सरकार का भी कहना है वो बहुत जबरदस्ती तरीके से लौट के आ रहे हैं, उनकी सरकार लौट रही है, लेकिन लौटने की बात सबकी भी हो रही है। इनका भी कहना है कि चुनाव लड़ेंगे। अगर योगी आदित्यनाथ चुनाव नहीं लड़ते हैं, क्योंकि लगातार जो इतिहास रहा है यहाँ का मुख्यमंत्रियों का, चाहे वो मायावती रही हो 2007 में, चाहे अखिलेश यादव 12 में हो, अब योगी आदित्यनाथ खुद जो है MLC member of legislative council से आ रहे हैं लोग, अगर चुनाव नहीं लड़े तो उस समय का क्या फैसला होगा आपका?
देखिए, पहले तो जब मैंने शुरू किया था कि ये बात कही थी तो मैंने निर्णय किया था कि योगी जी अगर नहीं लड़ेंगे तो मैं चुनाव नहीं लड़ूंगा। बाद में अब मुझे तमाम जो भी मेरे परिचित हैं या इस रास्ते के जो राही हैं, उनका ये कहना है कि जब आप मान लीजिए एक तो ठीक है, आपने एक मान लीजिए अपनी बात कही, सिद्धांत की बात कही, लेकिन यदि आप वास्तव में राजनीति में रहना चाहते हैं और मैं कहूँ गंभीर रूप से रहना चाहते हैं, तो फिर यह चीज़ कि योगी जी न लड़े तो आप भी न लड़िए, यह हल्की बात होगी, ऐसा एक सेक्शन का कहना है। तो मुझे वो बात भी कुछ हद तक जच रही है। अब वैसी स्थिति अगर होगी, ऐसा कुछ लगेगा, तो मैंने अभी अंतिम निर्णय नहीं लिया है, लेकिन संभव है कि मैं चुनाव अवश्य लड़ूं, संभव है। यह भी संभव है कि मतलब मैं अभी मैं चूंकि इस स्टेज में मैं जो हूँ तो मेरी ज़िंदगी की तमाम चीज़ें अभी बहुत ही फ्लूइड चल रही हैं। मैं मतलब बहुत सारी चीज़ें अभी आकार ले रही हैं। यह मुझे लग रहा है कि मैं राजनीति में रहूँगा, फुल टाइम रहूँगा। जब मैंने नौकरी छोड़ी थी उस समय मुझे ये लगता था कि मैं राजनीति के लिए पूर्णतया अनुपयुक्त हूँ, और उसका कारण मुझे लगता था कि एक तो मेरा स्वभाव बहुत ही रूखा मुझे लगता था है, मैं मक्खन पालिश नहीं करता, मैं सीधे बोलता हूँ। जैसे अब आप ही आए तो आपको हमने कहा कि भाई साहब मुझे समय कम है और मैं जा रहा हूँ, मुझे लगा कि पता नहीं अब चूंकि मेरे घर वाले कई लोग कहते थे भाई तुम कहते हो जो है नेतागिरी वहाँ तो केवल झूठ ही बोलना, और झूठ मैं एक नहीं बोल पाता। लेकिन फिर मुझे ऐसा लगा जब मैंने कुछ हद तक शुरू किया, मुझे लगा कि बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो सच को भी पसंद करते हैं, उनको अच्छा लगता है कोई आदमी सही बात कहे, सीधी बात है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि संभव है कि मैं उतना असफल न हूँ जितना कि मुझे खुद के बारे में एहसास था, और ईमानदारी से मैं अच्छा काम करना चाहता हूँ, इसमें कोई शक नहीं है।
राजनीति के माध्यम से अच्छा काम किया जा सकता है, इसमें मुझे कभी कोई कन्फ्यूजन या शंका नहीं है। तो बहुत संभव है कि मैं राजनीति में पूर्णकालिक हो जाऊं और पूरी तरह से राजनीति करूं।
एक आखिरी सवाल है हमारे चैनल पर, अगर आप रिटायर नहीं हुए होते तो कहाँ क्या करने की इच्छा रह गई है, जो आखिरी इच्छा आपकी है वो रही होगी, अगर मैं आईपीएस रहता तो ये चीज़ें ज़रूर करता?
देखिए, अगर मैं आईपीएस रहता और गलती से डीजीपी हो जाता, क्योंकि मेरी सीनियरिटी तो बहुत अच्छी थी और बहुत संभव था कि मैं डीजीपी होता, तो मैं सिर्फ एक काम करता, और वह काम है कि सिपाहियों का जो हमारे यहाँ जिसको हम लोग निचले तबका बोलते हैं, अधीनस्थ पुलिसकर्मी बोलते हैं, सिपाही हेड कांस्टेबल बोलते हैं, मुझे उनका दर्द बहुत अधिक परेशान करता है। क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि इस विभाग में केवल जो मतलब जो है केवल ऊपर के अफसर इस विभाग में एक प्रकार मुझे वो पैरासाइट की तरह दिखते हैं, जो विभाग के अंदर का ही पूरा खून चूसते हैं और उन्हीं को गरियाते हैं। सबसे बड़ी बात है, मतलब आपको मैं यह बताऊं, मुझे अपने विभाग में अपने समकक्ष अधिकारियों से इस बात के लिए भी सुनना पड़ा, अपने सीनियर अफसर से, तो कि तुम सिपाही को अपने सामने कुर्सी क्यों दे देते हो। जैसे कि मान लीजिए मैंने किसी सिपाही को, जो मेरी शान है, जिनके कारण मेरी फील्ड में इम्पोर्टेंस थी, एसपी अकेला, मैं तो दुबला पतला आदमी था, मैं अकेले जाता तो मैं रोज मार खाता। जिस सिपाही के कारण मेरी वजूद थी, मेरी इज्जत थी, कह रहे हैं कि उसी सिपाही को कुर्सी क्यों दे देते हो, वह सिपाही बैठने लायक थोड़ी है। मुझे यह बातें बड़ी भद्दी लगती हैं। मुझे लगता है विभाग में आमूल चूल परिवर्तन की जरूरत है। सिपाहियों को उनका जो वास्तविक हक है, उनका जो वास्तविक महत्व है वो देने की जरूरत है, वास्तविक सम्मान देने की जरूरत है। विभाग के कल्चर, विभाग की संस्कृति को पूर्ण रूप से परिवर्तित करने की जरूरत है। और मैं भले एक दिन के लिए भी डीजीपी रहता तो मैं यह काम जरूर करता।
अमिताभ सर से जितनी बातें की जाए कम है, लगातार इनके आयाम रहे हैं अधिकारी के तौर पर, कभी लेखक के तौर पर आपने देखा ही है, और अब नेता के तौर पर। चुनाव प्रचार अभी शुरू नहीं हुआ है, टिकट नहीं बटा है, पार्टी का ऐलान भी नहीं हुआ है। ये पहला इंटरव्यू है अमिताभ सर के साथ पोल टॉक का। हम प्रयास करेंगे उस दौरान भी लेकर के आएंगे जब सर मैदान में होंगे, चुनावी रैलियों में होंगे, और उस दौरान शायद थोड़ा समय मिल पाएगा। आप देख रहे हैं पोल टॉक। लगातार अपडेट पाने के लिए चैनल सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। अमिताभ सर के लिए एक बार जरूर ये कहिएगा, जो आपका सुझाव होगा, क्या सर चुनाव लड़े, और अगर लड़े किस दल से जाएं, कहां जाएं, कहां से लड़ें, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।